नमस्कार दोस्तों मैं बालमकुंद और मेरे यूटूब चैनल बालमकुंद राभ ब्लोग में आप से भी कश्वागत है दोस्तों दोस्तों आज मैं हूँ हमारे जस्पूर के फिमस यूटूबर सरुज भगत जी के घर पर और उनका ये कॉलोनी है हुसिंग बोर्ड जस्पूर यहाँ पर पूरा कॉलोनी है दोस्तों और मैं उन्ही के घर में हूँ और सुबर सुबर भाई साब बना रहे हैं नास्ता नास्ता बना रहे हैं और कुछ दिर में उनके गाउं जाएंगे साहला और वहां इसलिए जाएंगे क्योंकि उनका धर बन रहा है वहां पर तो वहां पर पहुंच के आप लोगों को दिखाएंगे उनका घर कैसा बन रहा है वीडियो को पूरा लाट तक देखेगा और वीडियो पर बने रिखेगा दोस्तों यह हाउसिंग बाउड कालोनी बहुत बड़ी जगह पे बनाया गया है कालोनी और इधर शरजबाई के घर के बगल में अनार के पाउधे लगे हुए हैं और इधर दो-दो गाडिया है और इनका यह मकान है और इधर अम्रोद के मैं देखें यहां पर नास्ता करने का टाइम हां गया और यहां पर बाई साब आज होएज है कैसा बना आज़े मैं सब्धा है। दोस्तो अब सहला निकलने के लिए रेडी हो गए और निकल रहे हैं आपर हाइक निकाल रहे हैं और चलिए दोस्तो एक कालोनी हाउसिंग बॉर्ड चस्पूर्ड छूस्तो आपत हैं पाइस के लगए पर कम ji दोग मेंने हो छी का भी ताली वेव सक मेंने होग 11無 сек क्यू में गुव में अवरश च कम दोप्लाश रहे हो इंद का, पालो मे दोले। बूसकल अश्कले शबमा हो प्रूद का देख बढ़ पिरा है कि दोस्तों संत्रेग्निस इस चीजद संतीभ्रमन जस्पूर्ण कि इसकूल है, संतीभ्रमन जस्पूर्ण जस्पूर् कलेक्ट अज़ा घिनाल है, जाब शीला ने आले हैं, दोस्तों पिशन के रावा कि दॉट का छेरी अनुभी भाग ए अधिकार जो अबने में मिलेंगे आपको रंजीता इट्पियम जो जसपूर का खेल मैदान है जोस्तों ही दुटेशी आपको जोस्तों ही दुटेशी आपको दोस्तों अभी मैं पहुंच चुका हूँ सैला जो कि यूट्यूबर भाई सरोजभगत का घर है ग्रिष ग्राम और देखें दोस्तों इनका मकान है कच्ची मकान जो कि दो मेंजीला है दो मंजीला मकान है कच्ची मकान जो देख पा रहे है पूरा ये इनका पुर्वज का घर है पुर्वजों से बना और अभी जो इनका मकान बन रहा है इधर लेंटर वाला देखें दोस्तों यहां पर बन रहा है और जाते हैं और पूछते हैं हमारे यूटूबर यूटूबर भाई सहाबसर रुजवगर से कहींगे यूटूब मनी से तो वह नहीं बना रहे हैं मकान मकान जानते हैं क्या राज है भाई इतना बड़ा बिल्डिंग बनाने का चलिए अंदर जाके दिखाते हैं और पूछते हैं इसे कि इसना बड़ा घर बना रहे हैं कहीं यूटूब मनी से तो नहीं बना रहे हैं अभी पानी दे रहे हैं याँ पर जो भी अभी थीम डलाई हुआ है उसका तो दोस्तों मैं अभी चड़ चुका हूं इस जो नए घर बन रहे हैं उसके उपर और शरज भाई अभी पानी दे रहे हैं अपने जो नए बड़ा मकान बना रहे हैं इसके तो पुराना मकान है बाकि कोई अगर मिले आएंगे तो इसमें बठाया के चायों पिलाए जाए जाए बाकि उड़ा फोटेशोटे रूम है तके मकान में अए बन रहा है करीब आपर करीब 40-40 लोग आमसे बैठ सकते हैं आपर जो हमारे सब्सक्राइबर भाई आएंगे मिलने के लिए यहीं पर बिठाए जाए जाएगा और कोई भी जाएगे अपने रिटिव वाले योगी आए तो इहीं पर बैठके गुबख गुबख सकते हैं तो इसमेल के बान है आ योटूब मनीका भी कुछ नोल है सहोग है इचमें पाकि इसने काफी लोग का सहोग मिला हुआ है अपने एट अपने भाईों का टय मिलका सब्सक्राइबर के बना है क्योंकि सब अभी बाहर लाते है महाथ लोग जब आते हैं तो बहुत सारे लोग हो जाते है तो यह साथ तो देखिया दोस्तों किस तरह से इनका मकान बन रहा है होल दो रूम का है लेकिन होल टाइप कहीं बनाए गया है बीच में कालम दिया गया थोड़ा सा धर पुरा आप लोगों को दिखाता हूं अब शुबे का एक ताइम का काम हो गया है बाकि जो मिच्डी जो होते हैं वो जा चुके हैं अब बारा बज चुके हैं लगबग तो शुक्ति कर दी है अब इसकेंड टाइम में आएंगे दो बज़े काम किये हैं आज बाकि करीब एक एक जिस्टे जेड़ महीने हो गया बनत मिले यूटूब से आप लोग जरूर सपोर्ट और प्यार दीजे इनको और इनका घहर को वेख सकते हैं इस पर से कच्छी मकान का घहर को तो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा और फिर मिलते हैं करते हैं क्या झाा यहां आपskin ज Cameron कर जाएगा जाएगा दाए पोगो काफी मेनज कर रहा हूं और मस्कोर दॉट पा लूट जाओ कं आप lin वेनद कख्र रहू कर में नोग दोस्तों यह सरोज भगत भाईयाद जी का गाउं घर देखिये पूरा कम से कम 100 प्लस घर मकान है यहां पर और देखिये देखिये ठाहिए है जी मैद कता है कि अखिये जी सब अटेखिये जी शेंगाए है जी खुपके जी अटेखिये